मननत के कहीं धागे बांदे और मुरादों की लगाई अरजी के मन्नत के कही धागे बांदे और मुरादों की लगाई अर्जी पर खुदा ने उसे तभी दिया जब हुई उसकी मर्जी 21st April 2021 अब आप लोगों को तो पता ही ये वो साल कितना पुरा था COVID का टाइम था मेरी बेस्ट वन की शादी थी और 29 April 2021 2021 मेरे पापा एक्सपायर थे तो अब हुआ ये था कि बेस्ट रेंड के जिंदगी सावर रही थी और मेरी जिंदगी वहीं पर उजड रही थी उसकी राहों में फूल बिच रहे थे और मेरी राहों में काटे फर्क सिर्फ इतना है कि वह सवरी हुई जिंदगी भी किसी उजड़ी हुई जिंदगी से खम नहीं थी क्योंकि शादी के बाद हर किसी की उजड़ते सिफ लड़कों की नहीं लड़कियों की भी तो सिचिवेशन ऐसी बनी ब्रेक अप हो गया बेस्ट फ्रेंड्स का काफी लंबा अठारा महीनों का और अठारा महीने वहीं डिप्रेस्ट और एंजाइटी और पता नहीं कौन-कौन से इश्यू उसके साथ में निकाला उसके बाद में 14 महीनों के बाद में सोचा चलो खुद को उठाते हैं वापिस से नहीं शुरुआत करते हैं तो फ्रेंड के घर पर चट पूजा में दोनों को इन्वाइट किया गया उसको और मुझे भी फर्क सिर्फ इतना था कि मुझे मेरे दोस्त ने खुद से इन्वाइट किया था उसे भी किया था लेकिन उसके पास बीस पचास साहाट कॉल्स दो थे वो मेरे द्वारा किया ग मैंने सावाल नहीं पूछा, कहा जाना है, क्या करना है, मैं वहाँ से निकल गए बस रास्ते में जा कि पूछा कुछ खाया, उसने बोला खिला दे, मैंने बोला चल ठीके, बस वहीं से फिर वापिस से बात्चित स्टार्ट वी, अब पता तो था अज परफॉर्म करना हैं, ल मैं बोला, नहीं करना है, अर्वाण में जाने देशल, सुन के आजाएंगे वापिस, तब मुझे पता चला कि यह फर्क होता है, फ्रेंड और बेस्ट फ्रेंड में, फिर जब अठारा महिनों के बाद में, जब हमारी बात्चीत हुई, तो मैं ऐसे इंसानों के इंट्रोव आजकल तु बहुत जादा बोलने लगी है, तो मैं वाँ पर थोड़ा चुप हुई, मैं अच्छा मैंने हसके टाल दिया, फिर इसे बेठी हुई थी, तो कुछ उसका यह जो सवाल था, उसका जवाब दिमाग में आया, तो उसी को मैंने नोट किया था, और मैं बताना चाह जो मैंने किसी के साथ नहीं बाटे, उन जजजबातों की घुटन है, हाँ बहुत जादा बोलने लग गई हूँ, पर उसे कैसे कहती, कि आज भी मेरी नोन स्टोप बाते सिर्फ उसी के लिए है, सालों से दिल में दबे जजबात सिर्फ उसी के सामने आने को राजी है, उसक मेरी बाते मुझे में ही रह जाती थी, मैं कैसे कहती उसको कि महीनों की बाते चन दिनों मैं कैसे पूरी कर लूँ, रखे हैं जो उसके हिस्से के जजबात, वो किसी और के साथ कैसे साजा कर लूँ, हाँ मुझे पता है मैं बीते जजबात अब नहीं निकाल सकती, रह गई जो बाते अधूरी उन्हें पूरा नहीं कर सकती लेकिन जो महीनों का नुकसान हुआ है मेरा उसे कैसे पूरा ना करूँ एक वो ही तो है जिसे मिलता है सुकून तो अपने ही सुकून से दूरी कैसे बरदाश्ट करूँ अब तुम ही बताओ उसके लगने से क्या मैं बात करना कर दूँ थैंक यू